नमस्कार दोस्तों, आज मैं आ गया हूं monthly update US embassy का स्टेटस लेके। आज की वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा और बताऊंगा कि यूएस एम्बेसी ओपनिंग स्टेटस का हाल क्या है, इंडिया में यूएस एम्बेसी ओपन हो गया है या नहीं, और यूएस एम्बेसी अगर ओपन हो गया तो क्या स्लॉट सभी को मिल रहे हैं या कुछ लोगों को ही मिल रहे हैं। तो आज हम डिटेली डिस्कस करेंगे दोस्तों। मैं सिर्फ वो नहीं, वर्ल्ड वाइड भी डिस्कस करूँगा कि कौन से कौन से कंट्री में मिलने का चांसेस मिल रहा है और इंडिया में आगे जाके हम अप्रैल में है, कब तक जाके हमको B one B two visa slots मिलना शुरू होंगे जनरली। और आखिर में ये भी बताऊंगा कि मेरा ओपिनियन क्या है और आगे जाके क्या स्टेटस हो सकता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। Tired of watching many YouTube videos on visa tips but still not satisfied? I will help you with my experience and knowledge. Subscribe my channel for regular videos. दोस्तों सबसे पहले ये कह दूं कि सिचुएशन इंडिया में अच्छा हो गया है, बेहतर हो गया है, सब कुछ नॉर्मल दिख रहा है दोस्तों। सिर्फ इंडिया में ही नहीं, वर्ल्ड वाइड हर जगह नॉर्मल हो रहा है दोस्तों। ये एक बहुत बड़ी खुशखबरी है सभी के लिए, ताकि हम नो प्रोग्रेस की तरफ जा रहे हैं, सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा दोस्तों। सबसे पहला पॉइंट शुरू करने के पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बिल को हिट कर सकते हैं, क्योंकि यूएस एम्बेसी रिलेटेड और visa, US visa related information मैं इस चैनल पर अपलोड करते रहता हूं। तो अभी के अभी जाके सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you for subscribing. तो सबसे पहले हॉट टॉपिक में डिस्कस करते हैं B one B two visa, जो कि बी वन है business visa, nothing but visitor visa, and B two है tourism visa, again that also comes under visitor visa. दोस्तों सबका सवाल एक ही है, हर जगह से मेरे को कमेंट्स भी आता है, मेरे को ईमेल भी आता है रोजाना की भाई B one B two visa open हो गया है या नहीं, और अगर हुआ तो कौन से लोकेशन इंडिया में, कौन से लोकेशन में हुआ है, क्या स्लॉट्स मिल रहे हैं या नहीं। दोस्तों अगर मैं ओवरऑल कहूँ मेरे ओपिनियन के बारे में, जो ने कांटेक्ट किया है एम्बेसी से, प्लस जो भी इस चैनल में मेंबर है और जो भी मेरे जानकारी में है, उनके साथ इंटरेक्शन करके पता लगा कि देखिए ऑफिशियली बताया जाए तो B one B two visa अभी शुरू नहीं हुआ है officially from the B one ये एम्बेसी। लेकिन दोस्तों जब मैंने कांटेक्ट किया वो बोल रहे हैं कि सर आप ट्राई करते रहिए, मिल सकता है आपको, मंडे टू फ्राइडे जो उनका ऑपरेशन होता है मिल सकता है। ये गारंटी नहीं कि आपको मिलेगा, लेकिन मिलने का चांसेस है। नंबर थ्री, बहुत सारे लोगों को इंडिया में वीज़ा मिला है और नॉर्मल कैटेगरी में मिला है, पता नहीं कैसे मिला लेकिन उनको मिला है। नंबर फोर, देखिए अगर जब आप ट्राई करते हैं सिर्फ आपके लोकेशन में मत कीजिए, क्योंकि हो सकता है कि वहाँ पे मतलब फुल हो या फिर रश हो, क्योंकि आपको पता है कि अभी बैकलॉग क्लियर हुआ है, हो रहा है। तो आप ट्राई कीजिए, रेगुलरली ट्राई कीजिए अगर आपका कुछ प्लान है यूएस जाने का, और दूसरे लोकेशंस भी कीजिए। बाई चांस आप, अगर आपका स्लॉट दूसरे लोकेशन पे मिल जाता है तो आ, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको दूसरे लोकेशन में जाके स्लॉट इंटरव्यू देने के लिए। जैसे कि आप अगर दिल्ली में हो और मुंबई में मिला तो मुंबई जा सकते हैं, या फिर कलकत्ता में मिला तो कलकत्ता में जा सकते हैं, या फिर साउथ इंडिया में भी बोल सकता हूँ हैदराबाद या बैंगलोर।
नंबर फोर देखिए क्या बोलते हैं, इमरजेंसी वीज़ा के लिए, एक्सपेडाइट वीज़ा के लिए भले ही ऑपरेशन हो या ना हो, अगर आपको लगता है कि आपका you know आपको जाना है ये यूएस, आप आपका रीज़न जो है इमरजेंसी कैटेगरी में आता है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही आप अप्लाई करेंगे आपको स्लॉट्स मिलेगा, सबको मिलेगा, यानी कि आपको मिलेगा तीन चार महीने के बाद का या फिर एक साल के बाद का या छः महीने के बाद का। वो अप्लाई करने के बाद, स्लॉट बुक करने के बाद आपको एक्सपेडाइट करना पड़ेगा। और जो एक्सपेडाइट कैसे करना मैं इस चैनल पे वीडियो ऑलरेडी बनाया हूँ, जाके देख लीजिए। मैं कोशिश करूँगा कि लिंक भी डालने के लिए। एक्सपेडाइट करते वक्त बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको कॉन्क्रीट रीज़न देना पड़ेगा कि क्यों एक्सपेडाइट करना चाहते हैं और क्यों आपको यूएस जाना है, और आपका रीज़न इमरजेंसी कैटेगरी में कैसे आता है आपको प्रूव करना पड़ेगा। दो चार लाइन में स्ट्रांगली देना पड़ेगा। ऐसा भी दे सकते हो कि देखिए मैं इमरजेंसी इमरजेंसी के लिए अप्लाई कर रहा हूँ which comes under emergency category, sorry medical reason के लिए कर रहा हूँ which comes under category emergency category, और हमको वहाँ पे ट्रीटमेंट के लिए या फिर ऑपरेशन के लिए जाना है और फलाना हॉस्पिटल है यूएस में और इंडिया ने, इंडियन हॉस्पिटल ने रिकमेंड किया है। अब मैं कहता हूँ कि मेडिकल इमरजेंसी ये नहीं कि मैं कहीं कॉन्फ्रेंस में जा रहा हूँ, मेडिकल कॉन्फ्रेंस में, या फिर किसी डॉक्टर से मिलने के लिए जाऊँ अपने स्टडीज़ के बारे में, वो मेडिकल इमरजेंसी में नहीं आता। लाइफ सिचुएशन जो होता है वही मेडिकल इमरजेंसी में आता है, जैसे ट्रीटमेंट या फिर किसी मेरे रिलेटिव का ट्रीटमेंट हो रहा है, मैं उसके साथ जा रहा हूँ तो मैं भी अप्लाई कर सकता हूँ, या फिर मेरा खुद ट्रीटमेंट हो रहा है तो मैं खुद भी अप्लाई कर सकता हूँ, वो है। ऐसे ही जो भी इमरजेंसी कैटेगरी से आप देख लीजिए, मैं वीडियो में डाला हूँ पिछले, हो सके तो यहाँ पे भी मैं डाल दूंगा। ओनली फॉर इमरजेंसी कैटेगरी ही आप जा सकते हो। नंबर वन। चलिए हम बात करते हैं वर्क परमिट वीज़ा, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है H one B visa category के लिए। दोस्तों मैंने पिछले वीडियो में क्लियरली कहा था कि एच वन बी वीज़ा का रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया है फर्स्ट मार्च को और अठारह मार्च तक चला है, अठारह मार्च को बंद हो गया है। अब यह है कि लॉटरी सिस्टम करेंगे, वो शायद कर भी दिया होगा, उसका रिजल्ट आना बाकी है। और देखिए अगर लॉटरी में आपका नाम आया है नहीं, वो जानने के लिए एक ही चारा है, आप अपने पिटिशनर को जाके बात कीजिए जिसने भी अप्लाई किया है आपके कंपनी से, कंपनी के जो भी वीज़ा प्रोसेसिंग टीम है उनसे बात कीजिए, उनके पास होगा लॉगिन, उनके पास होगा एक्सेस, उनको ही पता रहता है, आपको पता नहीं होगा। अपने कंपनी के अटॉर्नी या फिर कंपनी के पिटिशंस जो भी है उनके पास जाके बात कीजिए, वो आपका स्टेटस दे देंगे। मुझे लगता है कि इस बार उन्हें एच वन बी वीज़ा का नंबर बहुत ज़्यादा आएगा, मतलब आई मीन ज़्यादा यानी कि कैप तो वही रहेगा sixty five thousand plus twenty thousand totally eighty five thousand, but यानी कि वो बढ़ावा देंगे क्योंकि दो साल से काम ठप था, मतलब ज़्यादा इमिग्रेशन नहीं हुए थे वहाँ पे एच वन बी वीज़ा के ज़रिए, तो अभी थोड़ा बढ़ावा देंगे और मुझे लगता है कि आपको भी मिल सकता है। अगर आपको मिला है तो ऑल द बेस्ट, या फिर सभी ने जितने भी अप्लाई किए हो ये वीडियो देख रहे हो सभी को मेरे तरफ से ऑल द बेस्ट. तो देखते हैं कि कितने लोगों को मिलता है। जिसको भी दोस्तों एच वन बी वीज़ा में आप सिलेक्शन होते हो, किसको भी मिलता है तो आप इस चैनल पे बताइए, हम इन चैनल के मेंबर से भी शेयर करते हैं और B one B two visa जिसको भी नए से मिलता है, प्लीज़ आप चैनल पे बताइए। बात करते हैं दोस्तों बहुत ही important category, one more category students visa F one visa के बारे में। जो देखिए मैं पिछले साल भी देखा था बहुत सारा वीज़ा मिला है स्टूडेंट्स को। हाँ, कुछ स्टूडेंट्स को नहीं मिला, दिक्कत हुई, इसलिए नहीं मिला क्योंकि उनको स्लॉट्स ही नहीं मिला, इसलिए स्लॉट्स नहीं मिला क्योंकि एकदम वो इतना इतना ओवरलोड हो गया था, इतना बैकलॉग, बैकलॉग नहीं बोलूँगा, ओवरलोड हो गया था कि उनको स्लॉट्स ही नहीं मिल रहा था। लेकिन फिर भी अच्छा खासा नंबर बी एस वन वीज़ा का मिला और बहुत सारे स्टूडेंट्स यूएस गए और वो स्टडीज़ भी कर रहे हैं। अब बात है नेक्स्ट सेमेस्टर की जो आ रहा है अगला सेमेस्टर, लोग अप्लाई करना शुरू भी कर दिए हैं और एम्बेसी ने बोला है कि yes they are giving the priority, please आप ट्राई करते रहिए, आपको मिलेगा ज़रूर। देखिए आप ऐसा कर सकते हैं कि मतलब या तो रेगुलरली ट्राई कीजिए डेली, या फिर एक या दो दिन छोड़ के अल्टरनेटिव डे ट्राई कीजिए दोस्तों, मिल जाएगा। हाँ, थोड़ा सा ध्यान रखना है कि आप कंटिन्यूसली ट्राई करोगे लॉक हो जाएगा सिस्टम, फिर दो तीन दिन वेट करना पड़ेगा, सेवेंटी टू आवर्स फिर ओपन करना पड़ेगा। इसलिए मैं यही एडवाइस दूंगा कि एक दिन में एक ही बार या दो बार ट्राई कीजिए और लॉक मत कीजिए। लॉक ध्यान रखिए कि लॉक मत कीजिए, अगर लॉक होगा तो तीन दिन वेट करना पड़ेगा। तो रेगुलर ट्राई कीजिए, मिल जाएगा। और मेरी नज़र में अगर किसी को मिल रहा है किसी पर्टिकुलर एम्बेसी लोकेशंस में, मैं आपको बताऊंगा, आपसे शेयर करूंगा ताकि आप भी जाके उस लोकेशन पे ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों स्टूडेंट्स के लिए और एक बात बताना चाहता हूँ, अगर आपको वीज़ा स्लॉट मिल रहा है किसी पर्टिकुलर टाइम पे और किसी पर्टिकुलर एम्बेसी पे, आप इस चैनल पे शेयर कीजिए, सभी से शेयर करेंगे ताकि उनको भी बेनिफिट हो। अगर मुझे पूछा जाए तो मतलब आप सुबह की टाइम पे, मतलब ये पहले भी बोल चुका हूँ मैं, सुबह के टाइम पे ट्राई कीजिए क्योंकि वहाँ पे अलॉट होता है, माने कि स्लॉट्स आपको मिल सकता है। तो रेगुलर ट्राई करेंगे और आपको मिल भी सकता है। लेकिन ये कीजिए कि ट्राई करेंगे, हालांकि आपको स्लॉट्स भी मिल सकता है इंटरव्यू के लिए। ऐसा ना हो कि आपके पास डॉक्यूमेंटेशन इनकम्प्लीट हो। दोस्तों आ, जो भी डॉक्यूमेंटेशन है आपके, यानी कि जो भी मतलब क्या बोलते हैं आपके एजुकेशन, जो भी एंट्रेंस एग्जाम का है, जो भी यूनिवर्सिटी का है, वहाँ से एकदम रेडी रखिए। जैसे आपको स्लॉट्स मिले आप प्रोसेसिंग कंप्लीट करके इंटरव्यू के लिए तैयार हो। तो ऑल द बेस्ट. अभी थोड़ा सा दोस्तों बात कर लेते हैं ट्रैवल अपडेट के बारे में। देखो यूएस को, यूएस का तो मैंने ऑलरेडी बता चुका था, सेम स्टेटस है, यूएस ट्रैवल ओपन है, कोई भी जा सकता है, देयर इज़ नो इशू. जिसके पास भी वैलिड वीज़ा है, <clears throat> भले वो विजिट visa B one B two हो या भले ही वो एच वन बी हो या एफ वन हो, जो भी हो, आपके लिए ट्रैवल खुला है, ठीक है। अब इंडिया का ट्रैवल दोस्तों देखिए, अगले मैं पिछले महीने तक एकदम बंद था, अभी इंडिया ने भी ट्रैवल ओपन कर दिया है। जो अगर आपको इंडिया आना है तो टूरिज्म वीज़ा अप्लाई करके आ सकते हैं, there is no issue at all. दूसरा वीज़ा तो है ही, जो भी वर्क परमिट है जो भी है, अगर आपको इंडिया विजिट करना है तो आ सकते हैं, इंडिया ने ओपन कर दिया है। और मैं इंडिया में ये भी देख रहा हूँ कि सभी एयरलाइन भी अपना एयर, एयर जो भी है डेली एयर फ्लाइट्स बढ़ा रहे हैं, ड्रास्टिकली बढ़ा रहे हैं।
और टिकट भी वो डिस्काउंटेड रेट में दे रहे हैं, टिकट का दाम भी गिरा रहे हैं, मतलब नॉर्मल सिचुएशन में सब कुछ आ रहा है दोस्तों। तो दोस्तों जैसे मैंने कहा था कि ऐसा ही होने वाला है और देखिए सब कुछ नॉर्मल होने वाला है, इसलिए आप ज़्यादा लोग इस चैनल पे B one B two visa के लिए देखते हैं, ये भी आ, आ जाएगा बहुत जल्द। जब एम्बेसी कहता है कि जून तक कुछ नहीं होगा, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि जून के पहले भी हो सकता है। We are already in April, एक या दो महीने की बात है, जस्ट थोड़ा सा पेशेंस और। जैसे मैंने ट्रैवल के बारे में बात किया और एक ऐड करना चाहता हूँ पॉइंट क्वारंटाइन के बारे में। देखो एज ऑफ now मेरे को कोई नज़र में नहीं आया, कोई न्यूज़ नहीं है, कोई अपडेट नहीं है कि अगर आप यूएस जाओगे तो क्वारंटाइन रहना पड़ेगा। हाँ, ये मैंडेटरी या फिर बोलूँगा कि ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको दो वैक्सीनेशन जो भी डोज है कंप्लीट डोज लेना चाहिए। जो भी वैक्सीनेशन एक का है एक किलो या फिर कोविशील्ड या कोवैक्सीन बोलता हूँ मैं, वहाँ पे दो डोसेस है, दो लेके रहना चाहिए। सर्टिफिकेट अपने पास रखिए, हो सके तो अपना पासपोर्ट को भी लिंक कर दीजिए कोई वेबसाइट में, ताकि अगर सर्टिफिकेट आपके पास ना भी हो वहाँ पे ट्रैक हो जाएगा। तो मैं वो कहना चाहता हूँ कि क्वारंटाइन का सीन आज के नज़र में मेरे पास तो नहीं है। हो सकता है कि वहाँ पे क्वारंटाइन का अभी सिचुएशन नहीं है, एक्सेप्शनल केस अलग है, लेकिन आपके पास ये वैक्सीनेशन लिया होना चाहिए। हाँ, हो सकता है कि वहाँ पे यानी कि आर्टिफिशियल टेस्ट हो सकता है, वो मेरे को कंफर्म नहीं है, मेरे हिसाब से नहीं होना चाहिए। ओनली ये सर्टिफिकेट मैंडेटरी है। मैं बहुत दिनों से देख रहा हूँ कि अपने वीडियो के कमेंट सेक्शन में सभी लोग पूछ रहे हैं, देखो हम सब B one B two visa के लिए अप्लाई कर रहे हैं, हमको APPOINTMENT मिल रहा है अक्टूबर 2022 का, हमको APPOINTMENT मिल रहा है 2023 नेक्स्ट ईयर फरवरी मार्च का, यानी कि प्लेस होल्डर APPOINTMENT है। ये वो क्या करें, हम वेट करें और उस टाइम पे मतलब इंटरव्यू जाएं या फिर कैंसिल करके रीअप्लाई करें जब सिचुएशन रेडी हो। दोस्तों लॉजिकल थिंकिंग है कि देखो आप अगले साल का APPOINTMENT मिला है या फिर अक्टूबर का है, ये सब प्लेस होल्डर है, आप कैंसिल भी नहीं करोगे तो ये ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद जैसे मैंने रिप्लाई किया था, सबको बताया था, कुछ दिनों के बाद कुछ लोगों ने रिप्लाई भी किया कि सर हाँ आपने सही कहा, ये थोड़ा सा मतलब हमारा भी कैंसिल हो गया है ऑटोमेटिकली। तो मेरा वही एडवाइस है कि अगर प्लेस होल्डर APPOINTMENT है, अगर आप इमरजेंसी केस के लिए अप्लाई किया है तो ही वो उसको एक्सपायर कीजिए, कैंसिल मत कीजिए। अगर आपका प्लेस ये इमरजेंसी कैटेगरी नहीं है, ऐसे अप्लाई किया है नॉर्मल के लिए, टूरिज्म के लिए, और आपका प्लेस होल्डर अक्टूबर या नेक्स्ट ईयर आया है, वो कोई फ़ायदा नहीं है, आ, कोई यूज़ नहीं है, प्लीज़ कैंसिल कर दीजिए। जैसे ही सिचुएशन नॉर्मल आएगा आप री अप्लाई कीजिए या फिर रेगुलर ट्राई कीजिए। हो सकता है कि करंट डेट मिलेगा तो आप उसको एक्सेप्ट कर सकते हैं और इंटरव्यू अपडेट कर सकते हैं। तो प्लेस होल्डर APPOINTMENT अगर आपका केस इमरजेंसी नहीं हो तो उसको कैंसिल कर दीजिए, देर इज़ नो यूज। देखिए दोस्तों अभी बात करते हैं सिर्फ फोकसिंग ऑन एक्सपेडाइट वीज़ा, जो कि एक्सपेडाइट कर सकते हैं जिसके पास भी प्लेस होल्डर APPOINTMENT है, यानी कि जो भी छः महीने के बाद का, एक साल के बाद का। अगर आपका B one B two case है नॉर्मल के लिए उसको कैंसिल कर दीजिए। अगर आपका B one B two emergency के लिए है आप एक्सपेडाइट कीजिए। अगर आपका एफ वन वीज़ा है और एच वन बी वीज़ा है और जो भी इमिग्रेंट वीज़ा है, जो फैमिली वीज़ा है आपने किया है और आपका जो भी प्लेस होल्डर APPOINTMENT किया है उसको प्रीपोन कर सकते हैं और आप जाके मतलब क्या बोलते हैं वो एक्सपायर्ड भी कर सकते हैं, क्योंकि ये सब वैलिड रीजंस है। अगर आप एफ वन स्टूडेंट्स के लिए है, आपको नहीं मिल रहा है, प्लेस होल्डर APPOINTMENT मिला है, आप एक्सपायर करके उनको बता सकते हो कि भाई हमको कॉलेज जाना है, यूनिवर्सिटी ज्वाइन करना है इस फलाना मंथ में, तो इसलिए मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि एक्सपायर करें क्योंकि I need to continue my studies. तो यहाँ पे एक्सपायर होने का चांसेस है। सिमिलरली एच वन बी वीज़ा आप अप्लाई कर रहे हैं, सभी कुछ रेडी है, लेकिन सिर्फ लॉटरी में आपका नाम आ गया, लेकिन सिर्फ इंटरव्यू के लिए आप वेट कर रहे हैं। अगर आपका डेट नहीं मिल रहा है, प्लेस होल्डर डेट मिल रहा है, तो वो भी आप एक्सपायर कर सकते हैं, ये भी वैलिड है। और जो भी फैमिली वीज़ा पे अप्लाई किया है वो भी एक्सपायर कर सकते हैं, वो भी वैलिड है। हाँ, जनरल के लिए सिर्फ मीटिंग के लिए या फिर विजिट के लिए आपको एक्सपायर नहीं होगा। अभी बात करते हैं ड्रॉप बॉक्स फैसिलिटी के लिए। ड्रॉप बॉक्स फैसिलिटी के लिए ये कोई चेंज नहीं हुआ, प्लान जो भी यानी कि पॉलिसी था वही है जो दो महीने पहले मैंने कहा था, सेम थिंग। 48 मंथ्स के अंदर जो भी एक्सपायर हुआ है या फिर अभी एक्सपायर होने वाला है जिसका भी करंट वीज़ा, वो ड्रॉप बॉक्स फैसिलिटी अप्लाई कर सकते हैं, तो आपको मिल सकता है। लेकिन यहाँ पे एक छोटा सा दिक्कत है कि इंडियंस यहाँ पे इंडिया यानी कि क्या बोलते हैं, ये रूल है यानी कि एच वन बी वीज़ा जो भी वीज़ा के लिए अप्लाई होता है, लेकिन इंडियंस के लिए वैलिड नहीं है। यहाँ पे थोड़ा ध्यान से सुनना, मैं रिपीट करता हूँ, इंडियंस के लिए ये वैलिड नहीं है फोर्टी एट मंथ का। हाँ, लेकिन drop box facility for normal scenario आप अवेल कर सकते हैं। जैसे कि अगर मेरे पास यूएस वीज़ा था b1 b2 और दो तीन महीने में एक्सपायर होने वाला है या दो तीन महीने पहले एक्सपायर हो गया, मैं ड्रॉप बॉक्स फैसिलिटी ले सकता हूँ। ये नॉर्मल सिनारियो। ये जो 48 मंथ्स का है वो अलग सिनारियो है हमारे लिए। ये नॉर्मल सिनारियो ड्रॉप बॉक्स का लिए है, वो हमारे लिए है, जो कि नॉर्मल सिनारियो है, जो पहले से था, कोई चेंज नहीं है। मैं रिपीट करता हूँ फिर से, अगर आप नॉर्मल सिनारियो में ये ड्रॉप बॉक्स फैसिलिटी अवेल करना है रिन्यू होने के यानी कि एक्सपायर होने के पहले या रिसेंटली एक्सपायर हुआ है, आप ले सकते हैं ड्रॉप बॉक्स फैसिलिटी। अगर आप तीन चार साल पहले यानी कि एक्सपायर हो गया है कोई भी एग्जिस्टिंग वीज़ा और आपको ड्रॉप बॉक्स फैसिलिटी लेना है, वो आप ले सकते हैं, लेकिन इंडियंस के लिए वैलिड नहीं है। I am very sorry. इस क्वेश्चन में, इस टॉपिक पे आपको कंफ्यूजन हो तो मेरे को ईमेल कीजिए, कमेंट कीजिए, मैं आपको और बताऊंगा। इमिग्रेंट वीज़ा के लिए जो मैंने पहले ही बता दिया दो मिनट पहले, actually immigrant visa you can continue to apply. Immigrant के लिए कोई ये ज़्यादा इशू नहीं है। जैसे कि देखिए मतलब फैमिली वीज़ा है स्पेशली, और सिटीजनशिप के लिए है, ग्रीन कार्ड के लिए जो भी है, इमिग्रेंट वीज़ा जो है, यानी कि टेक्निकली स्पीकिंग आप यूएस सिटीजन है, यूएस में रहने वाले हो, यूएस में सेटल होने वाले हो, उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, आपको मिलेगा प्लेस होल्डर APPOINTMENT मिलेगा, तो आपको एक्सपायर करना पड़ेगा with valid reason. I don't see much issues here. तो जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, इंपॉर्टेंट अपडेट थे, मैंने कवर कर लिया हूँ, लेकिन अभी मैं अपना ओपिनियन दूंगा और मेरा प्रेडिक्शन दूंगा। दोस्तों, मेरा ओपिनियन ये है कि एच वन बी वीज़ा वाले को कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, आपको मिलना चाहिए स्लॉट्स, और एफ वन वीज़ा वालों को भी स्लॉट्स मिलना चाहिए। जब मैं बोल रहा हूँ कि इन दोनों वीज़ा कैटेगरी के लिए प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, ये है कि स्लॉट्स मिलेगा आपके लिए, स्लॉट्स अलर्ट हुआ है, यानी कि ये मिलने के लिए थोड़ा मुश्किल होगा लेकिन मिलेगा ज़रूर, यही बोलना चाहता हूँ मैं। और इमिग्रेंट वीज़ा के लिए, जो भी फैमिली वीज़ा के लिए आपको भी मिलेगा। अब B1 B2 visa का क्या होगा? देखिए B1 B2 visa का ऑफिशियली अभी जून तक नहीं मिलेगा, लेकिन मैं जनरली मेरा ओपिनियन दूँ तो आप ट्राई करते रहिए, आप मिल सकता है। कलकत्ता में ट्राई कीजिए और हो सकता है कि मतलब आ, मतलब थोड़ा सा उस तरफ ट्राई कीजिए, नॉर्थ की तरफ मिलने का चांस है। और ये कहूँगा कि मैं हर लोकेशन पर ट्राई कीजिए जहाँ पे मिलना आप अप्लाई कीजिए, ठीक है, नंबर वन। नंबर टू, देखिए मुझे लगता है कि अब ये क्या दो महीने के अंदर B1 B2 visa भी नॉर्मली सबको मिलेगा, क्योंकि बैकलॉग ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है, लोग भी आना ज़्यादा हो गए हैं, मतलब एम्प्लॉयज़ भी बढ़ चुके हैं एम्बेसी में, और हर जगह इंडिया में भी सिचुएशन नॉर्मल हो गया है, वर्ल्ड वाइड भी नॉर्मल हो गया है, सभी कुछ नॉर्मल होने की तरफ जा रहा है, सभी लोग ऑफिस जा रहे हैं, सभी कुछ खुल गया है, तो ये भी बहुत जल्द ओपन हो जाएगा। मेरा प्रेडिक्शन है कि मई और जून के पहले पहले सब B1 B2 visa के लिए भी नॉर्मल सिचुएशन हो जाएगा। तो सर इतना था आज के वीडियो के लिए, और इसके अलावा भी आपको कोई क्वेश्चन हो तो मेरे को कमेंट कीजिए, आपका क्वेश्चन सभी क्वेश्चन मैं अटेंड करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों एक रिक्वेस्ट है, आप ये मत समझना कि आपका कमेंट में जो भी क्वेश्चन आता है आपको मैं क्वेश्चन नहीं पढ़ता, आपका रिप्लाई नहीं करता, नहीं, मैं कोशिश करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कमेंट पढ़ूँ और जो एक वीडियो बना के उस कमेंट के बेसिस पे आंसर करूँ, सबके साथ शेयर करूँ, और लाइव कमेंट भी मैं रिप्लाई करता हूँ जितना हो सके उतना। और कोई बहुत सारे लोग ईमेल भी भेजते हैं मेरे को, जो अर्जेंट केसेस है उनको भी मैं रिप्लाई करता हूँ, यह नहीं कि मैं नहीं करता, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। आगे जाके मैं ज़्यादातर ज़्यादा ईमेल भी एंटरटेन करूँगा, आगे जाके ज़्यादातर कमेंट्स का भी मैं रिप्लाई करूँगा, आगे जाके आपके कमेंट्स का वीडियो बना के आपसे शेयर करूँगा दोस्तों। तो आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए दोस्तों, ये इन्फॉर्मेशन किसी और को चाहे तो शेयर कीजिए, और इस चैनल पे आप नए हो तो फर्स्ट टाइम में इस चैनल पे वीडियो देख रहे हो तो अभी की अभी सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बिल को हिट कीजिए, क्योंकि यूएस वीज़ा रिलेटेड इन्फॉर्मेशन और US embassy opening status related video में टाइम टू टाइम अपलोड करते रहता हूँ। तो अगले वीडियो तक thank you, bye bye, take care.